हाँ भाई, नमस्कार, सभी का स्वागत है BSc PRO CLASSES में। तो प्यारे बच्चों, अपना जो एप्लीकेशन है उस पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ चुका है। अगर किसी के पास नोटिफिकेशन नहीं आता है तो वो काम करेंगे फटाफट से। मैंने वैसे तो आपको एप्लीकेशन पर नोटिफिकेशन भेजा था पर्सनली उस चीज़ के लिए, लेकिन जिन बच्चों को फर्स्ट ईयर वाले जो बच्चे हैं जो क्लास ले रहे हैं रेगुलर, उनके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंच रहा है, तो सारे बच्चे प्ले स्टोर पे जाएंगे अभी, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाकर अपना एप्लीकेशन जो है BP classes, BSC PRO CLASSES की शॉर्ट फॉर्म बीपी क्लासेज के नाम से एप्लीकेशन दिखेगा और वहां पर आपको अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, अपडेट, वहां पे अपडेट कर लेना एप्लीकेशन को। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे अपडेट करने के बाद, वहां पर देखो इधर राइट साइड में आपको ऊपर नोटिफिकेशन का पर्सनल ऑप्शन दिखेगा। जैसे आप एप्लीकेशन ओपन करते हो यहाँ पे देख लिया करो कि आपके लिए कोई नोटिफिकेशन आया है या नहीं आया है। कंप्लीट नोटिफिकेशन आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। ये ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। तो जो भी बच्चे हैं जिनको दिक्कत आती है कि सर नोटिफिकेशन हमारे पास नहीं आ रहा है, तो ये काम आप कर लो, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। चलो, और प्यारे बच्चों एक और बात बताने वाला हूं मैं आपको, जो बीएससी फर्स्ट ईयर वाले बच्चे हैं उनके लिए तो रामबाण साबित हो ही सकता है कि जो अपना अर्जुन बैच जो है, जिसका मैं अनाउंसमेंट कर चुका हूं पहले से ही, वो जो बैच आपका स्टार्ट होने वाला है यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा ही रहेगा। तो वो बैच आप ज़रूर देख लिए, प्लेलिस्ट मैंने बना दूंगा अर्जुन बैच की, जहां पर अपन को समाकलन, अवकलन, फलन, लिमिट, सीमा, जितने भी ये अपने मैथमेटिक्स के इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं सभी को ड्राइव करेंगे, सीखेंगे, सब कुछ करेंगे उसके अंदर। तो आपके लिए बहुत ही बेसिक और अच्छा कोर्स वो होने वाला है, इसलिए ज़रूर जाके देखिएगा, ठीक है। आप सभी का सपोर्ट भी चाहिए उसमें। चलो भैया, तो प्यारे बच्चों अब थोड़ा आगे चलते हैं अपन। और लास्ट लेक्चर में मैंने कुछ आपको होमवर्क दिया था, वो मैं नहीं करवाऊंगा। जिन बच्चों ने सवाल जो मैंने करवाए थे आपको वो अगर समझ लिए होंगे तो होमवर्क तो ऐसा था कि उसमें कुछ भी नहीं है, आप ऑटोमेटिक बिना देखे कर सकते हो, ईमानदारी की बात है, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना, मैं यहाँ पे कुछ और लिखवाने वाला हूँ प्रॉपर्टी, मतलब आप हेडिंग डालो एक छोटी सी और यहाँ पे लिखो आइलर प्रमेय के गुणधर्म, आइलर प्रमेय के गुणधर्म, प्रॉपर्टी ऑफ आइलर थ्योरम।
Property of Euler's theorem, ठीक है। यूलर थ्योरम की आपको प्रॉपर्टी बताने वाला हूं मैं। कुल मिला के बात यह है कि सभी बच्चे जितने भी हैं जिन्होंने आइलर प्रमेय को पढ़ रखा है, उनको आइलर प्रमेय है वो एकदम कंठस्थ हो गई होगी। बस एक बार अगर आपने थोड़ा सा भी ऐसे देख लिया होगा कि क्या होती है आइलर प्रमेय, आपको याद हो गई होगी। तो प्यारे बच्चों एक मिनट रुको, मैं कॉल आ रहा है। ठीक है, अब सुनना, आइलर प्रमेय के बारे में आपने याद भी कर लिया होगा और पढ़ भी लिया होगा। हमने आइलर प्रमेय को लिखा था और समझा था। तो आइलर प्रमेय क्या थी भैया? एक्स डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स प्लस में वाई डॉट में डी एफ अपॉन में d y is equal to N dot में एफ। ये हमने आइलर प्रमेय पढ़ी थी। क्लियर एकदम? आइलर प्रमेय आपकी ये निकल के आई थी। तो भैया इस प्रमेय का यूज करके हमने काफी सवाल कर लिए हैं। अब देखो पिछले जो सवाल थे सारे इसी थ्योरम को यूज करके हमने किए थे, ठीक है। अब क्या है कि इसी प्रमेय का कुछ और मॉडिफिकेशन करके कुछ प्रॉपर्टी और निकल के आती है आपकी आइलर प्रमेय की। वो प्रॉपर्टी मैं आपको लिखवाने जा रहा हूं, उनका अपन सत्यापन प्रूफ भी देखेंगे, लेकिन पहले आप प्रॉपर्टी लिख लो। प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट क्या कहती है प्रॉपर्टी कि प्यारे बच्चों एक्स डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x square plus y dot में डी टू एफ अपॉन में d x d y is equal to है आपका एन माइनस का वन डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स। ठीक है, सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है भैया? सेकंड प्रॉपर्टी कहती है आपकी एक्स डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x d y plus में वाई स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में d y square is equal to N minus का वन डॉट में डी एफ अपॉन में डी वाई। उसके बाद मैं बात करता हूं यहाँ पे तीसरे नंबर का गुणधर्म या फिर प्रॉपर्टी क्या है भैया? एक्स स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x square plus टू एक्स वाई डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x d y plus हमारे पास में क्या है, देखो वाई स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में डी एक्स और डी वाई। ठीक है, ये तो मैंने गलत लिख दिया यहाँ पे, यहाँ पे वाई स्क्वायर लिखेंगे अपन। यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास में, वाई स्क्वायर बराबर एन एन माइनस का वन मल्टीप्लाई में एफ। फटाफट इसको लिखो। ये तीन प्रॉपर्टी हैं। अरे भैया टेंशन मत लो, घबराओ मत हो, ये कैसे आया है और ये कैसे बन रहा है सब कुछ प्रूफ करेंगे, बस केवल आप लिख लो। उसके बाद एक एक करके इस वाले आइलर थ्योरम के फॉर्मूले से हम इसको बनाना सीखेंगे। तो फटाफट यहाँ पे लिखो इसको, फिर मैं आगे चलता हूँ।
हाँ भाई, लिख लिया सभी ने। तो प्यारे बच्चों, एक बात अगर आपको थोड़ी सी यहाँ पे आ, पता चल भी गई होगी वैसे तो, लेकिन नहीं पता चली है तो मैं आपको बता दूं कि ये जो मैंने आपको प्रॉपर्टी लिखवाई है, किसकी प्रॉपर्टी है ये? ये आपकी यूलर थ्योरम की है। आइलर प्रमेय के कुछ गुणधर्म हैं, यानी कि ये एक स्पेशल कंडीशन है, केस नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। और ये जो केस है ना, इनके ऊपर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम के अंदर भी और आपकी बुक के अंदर भी। जो सवाल अपन करेंगे ना, वहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये सारी प्रॉपर्टी कैसे बन रही हैं भाई मुझे एक बात बताओ, मैंने आपको आइलर प्रमेय करके बताई थी कि नहीं बताई थी? तो आइलर प्रमेय का प्रूफ तो आपको आता है, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। अब आपको आता है कि नहीं आता है? नहीं आता तो पढ़ लो जाके, सीख लो, और आता है तो सुनो भाई। अब ये है मेरे पास थ्योरम है, इस थ्योरम का अगर मुझे ये पहले ही वाली कंडीशन बनानी है ना, तो मैं क्या करूंगा, इसका पार्शियल डेरिवेटिव करूंगा मैं एक्स के रेस्पेक्ट में, partial derivative with respect to x. अगर मैं एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करूंगा तो मेरे पास ये बन जाएगा। अगर मैं partial derivative with respect to y करूंगा तो मेरे पास क्या बन जाएगा, ये वाली फॉर्म बन जाएगी। और अगर मैं क्या करूंगा, ये तीसरा बनाने के लिए समीकरण नंबर एक को मैं मल्टीप्लाई करूंगा x से, प्लस समीकरण नंबर दो को मल्टीप्लाई करूंगा मैं y से, और आपस में दोनों को ऐड कर दूंगा, तो मेरे पास ये वाली इक्वेशन निकल के आ जाएगी। तो आपने क्या सीखा? अभी बच्चे फिर भी कंफ्यूज हैं यार, कॉल वाले परेशान कर रहे हैं वास्तव में।
हाँ भाई, तो प्यारे बच्चों अभी मैंने क्या कहा था आपसे कि भैया अगर आपको ये बनाना है तो आपको इसका पार्शियल डेरिवेटिव करना पड़ेगा एक्स के रेस्पेक्ट में, ये बनाना है तो वाई के रेस्पेक्ट में करना पड़ेगा, और तीसरी प्रॉपर्टी आपको बनानी है तो आपको एक को एक्स से मल्टीप्लाई करके और दो को वाई से मल्टीप्लाई करके आपस में जोड़ना है और कुछ भी नहीं करना आपको, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब, अब सिंपल सी बात आपने लिख लिया इनको। अब आप एक काम करते हैं अपन, और इसको मिटा रहा हूं मैं। अब वो जो हमारे पास में इक्वेशन लिखी हुई है ना, उससे मैं आपको फर्स्ट वाली बना के दिखाता हूं, ठीक है। प्रूफ एग्जाम में आ भी सकता है, चार नंबर के अंदर मान लो दो क्वेश्चन दे दिया आपको कि प्रूफ करो कि जो आपका आइलर प्रमेय के अंदर जो प्रॉपर्टी आती है आपकी ये वाली, यह बराबर करके दिखाओ, तो चार नंबर में सवाल कोई सा भी आ सकता है। इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, बिल्कुल तरीके से और बेसिक से सीखनी है एकदम, ठीक है। और मैं आपको देखो सिंपल सी बात है, जो भी चीज़ें हैं सारी, जैसे अब ये आइलर प्रमेय मैंने करवा रखी है आपको, तो ऐसा तो है नहीं कि मैंने आपको कोई ऐसी चीज़ बताई हो जो कि आपको पता ही नहीं हो और वो यहाँ पे यूज कर रहे हैं, पर बिल्कुल भी नहीं होगा ऐसा। अब सुनना बिल्कुल, अभी जो अपन ने लिखा था प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट वो आपके सामने होगी मात्र पाँच मिनट के अंदर, बस थोड़ा सा ध्यान से देख लेना आप। प्यारे बच्चों आपके सामने आइलर प्रमेय का सूत्र लिखा हुआ है बिल्कुल तरीके से। अब एक काम करूंगा, अगर मैं इस आइलर प्रमेय को समीकरण नंबर एक नाम दे रहा हूं, मैंने क्या करा, इक्वेशन फर्स्ट का partial derivative with respect to x, x के सापेक्ष मैंने इसका पार्शियल डेरिवेटिव किया, ठीक है। कैसे करेंगे उसका ध्यान रखना, ठीक है। देखो डेल अपॉन में डेल एक्स, और ये मैंने अंदर लिखा एक्स डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स प्लस में वाई डॉट में डी एफ अपॉन में d y is equal to N dot में, और इधर भी करना पड़ेगा भाई, अगर आप एल एच एस में कर रहे हो तो आर एच एस में भी आपको डेरिवेटिव करना पड़ेगा। ये देखो मैंने डेरिवेटिव की टर्म को लिखा है बहुत ही आराम से, आराम से देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब बिल्कुल तरीके से देखना, एक काम करता हूं इसका डेरिवेटिव मैं उधर करता हूं ताकि उधर आगे तक डेरिवेटिव हो सके। अब देखना, मैं डी अपॉन में डी एक्स का डेरिवेटिव करता हूँ एक्स डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स से। साफ सी बात है, अगर मैं डेरिवेटिव करूंगा पहले एक्स का तो एक्स का डेरिवेटिव होगा वन, ठीक है, लेकिन ये जो वैल्यू है आपकी कांस्टेंट रहेगी डी एफ अपॉन में डी एक्स प्लस, अब मैंने इसका डेरिवेटिव कर दिया था तो एक्स अब हमारे पास रहेगा कांस्टेंट, और डी एफ अपॉन में डी एक्स करूंगा तो इसका क्या हो जाएगा, देखो डी टू एफ अपॉन में डी एक्स स्क्वायर। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? अगर थोड़ा सा आप याद करने की कोशिश करो, यूनिट नंबर फर्स्ट में हमने सिखाया था आपको कि भैया आपको चेक कर लेना है पहले कि डेरिवेटिव, पार्शियल डेरिवेटिव, आंशिक अवकलन जो कर रहे हो किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हो। तो हम किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं? एक्स के रेस्पेक्ट में, मतलब एक्स मेरा दोस्त है, तो यहाँ पर आप देखो यहाँ पर भी एक्स का फंक्शन है, यहाँ पर भी है, तो आपने you into we का यहाँ पे फॉर्मूला लगा दिया है। मैंने बिल्कुल तरीके से सॉल्यूशन भी कर दिया है। प्यारे बच्चों मैं आगे बढ़ूंगा। अब मेरा दोस्त कौन है? एक्स है, लेकिन यहाँ पे क्या है, वाई मल्टीप्लाई में डी एफ वन में डी वाई। जब मैं यहाँ पे वाई का डेरिवेटिव करूंगा एक्स के रेस्पेक्ट में तो क्या होगा भैया, शून्य, प्लस करूंगा वाई कांस्टेंट हो जाएगा, और फिर मैं डी एफ अपॉन में डी वाई करूंगा तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा, देखो डी टू एफ अपॉन में डी एक्स डी वाई। अब कई बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे तो मैं उनको बता दूं आराम से, यहां पर जो आपका ये एफ है ये फंक्शन हो गया एक्स कोमा वाई का। तो मैंने आपको चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर बताया था यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर कि भैया दो प्रकार के वेरिएबल होते हैं, एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, एक होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। मतलब एक होता है स्वतंत्र चर, एक होता है परतंत्र चर। बात समझ में आ रही है? जैसे यहां पर मैं बात करता हूं, ये एक्स है आपका, ये वाई है, तो एक्स हमारे पास में जो वैल्यू है और वाई मेरे पास वैल्यू है, एक्स और वाई में अगर कोई चेंज करूंगा, बदलाव करूंगा, तो मेरे पास ऑटोमेटिक एफ में बदलाव आ जाएगा। तो साफ सी बात है, मैं यहाँ पे जो बदलाव कर रहा हूँ एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहा हूँ, तो एफ में भी बदलाव होना ही है। आप देख सकते हो एकदम क्लियर। इज इक्वल टू में क्या लिखूंगा मैं, इज इक्वल टू में ध्यान से देखना, डी अपॉन में डी एक्स है, एन डॉट में एफ है, तो एन तो कांस्टेंट है और ये आपका आ गया डी एफ अपॉन में डी एक्स। क्लियर। अब ये वाली जो टर्म है, इस वाले टर्म को मैं इधर से इधर शिफ्ट कर देता हूं, तो क्या बनेगा, देखो ध्यान से देखना, ये बन गया मेरे पास में एक्स डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x square plus y dot में डी टू एफ अपॉन में डी एक्स डी वाई, फिर इज इक्वल टू में यहाँ पर देखो एन डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स और माइनस का डी एफ अपॉन में डी एक्स। दोनों में से आपने कॉमन ले लिया तो यहाँ पे एन माइनस का वन बच जाएगा, डी एफ अपॉन में डी एक्स है, और ये वाली value same as it is ऐसे कैसे उतार दो नीचे के नीचे। तो भैया चेक करो फटाफट से, फटाफट जो मैंने लिखवाया था आपको पहली प्रॉपर्टी क्या आपके सामने वो आ गई है, एक बार चेक कर लो। तो क्या प्रोसेस थी, प्रोसेस आपने देखी, प्रोसेस बिल्कुल सिंपल थी कि हमने इक्वेशन फर्स्ट का पार्शियल डेरिवेटिव किया आपके सामने है, एक्स के रेस्पेक्ट में किया आपके सामने वैल्यू आ गई। अब मैं सेकंड वाला काम नहीं करूंगा, मैं लिखूंगा यहाँ पे इसी प्रकार से, इसी प्रकार सिमिलरली आपको पता है जब मैं यहाँ पर x की जगह y पुट कर दूंगा तो आपको पता है यहाँ पर जो वैल्यू है किस प्रकार चेंज हो जाएगी। देखो जहाँ पर x है वहाँ पे आप y कर देना, बाकी सब कुछ सेम रहने वाला है। करो फटाफट, देखो ये मेरे पास y डॉट में डी टू एफ अपॉन में डी वाई स्क्वायर प्लस में यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो x डॉट में डी टू एफ अपॉन में, अब ये तो सेम ही रहेगा, डी एक्स अपॉन में d y is equal to, और वो भी एन माइनस का वन और डी एफ अपॉन में क्या आ जाएगा डी वाई। ये समीकरण नंबर आप इसको एक नाम दे दो, ये आपका समीकरण नंबर दो। अब एक मैं स्पेशल बात बता रहा हूँ यहाँ पे, इन द सेंस एग्जाम के अंदर मान लो कि ये दो स्टेटमेंट, पहला और दूसरा, आपसे चार नंबर में पूछता है, तो भैया ये वहां पर आप इसी प्रकार सेम एज करके मत लिख देना कि इसी प्रकार मतलब ये बन गया तो ये भी बन जाएगा। ये तो मैंने आपको समझा दिया कि भैया यहाँ पे मैंने पार्शियल डेरिवेटिव एक्स के रेस्पेक्ट में किया है, तो मैं अगर यहाँ पे वाई के रेस्पेक्ट में करूँगा तो मेरे पास ये वैल्यू आएगी, तो जहाँ पे एक्स था मैंने वहाँ पे वाई पुट कर दिया, सेम वैल्यू आने वाली है। बस ये मैंने करके दिखा दिया क्योंकि आपको समझ में तो आ ही गया है, वैसे तो कोई दिक्कत है नहीं, तो इसीलिए मैंने आपको सेम एज इट इज करके दिखा दिया। अब करना क्या था, आपके पास प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट आपके सामने है, प्रॉपर्टी सेकंड आपके सामने है। अब प्रॉपर्टी थर्ड को लाने के लिए इसको मुझे एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको मुझे वाई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और आपस में दोनों को जोड़ दो, काम खत्म। तो यहां तक लिख लो फटाफट, फिर अपन जोड़ने का काम जो है वो भी कर देंगे फटाफट से, ठीक है। फटाफट लिखो भैया, टाइम वेस्ट करोगे तो मजा बिल्कुल भी नहीं आएगा। हाँ भाई लिख लिया, आगे चलूँ मैं। वैसे भी मैं बहुत धीरे धीरे लिखता हूँ, आप मेरे साथ साथ भी लिख सकते हो। अगर कोई चीज़ आपको समझ में आ रही है बढ़िया तरीके से, उस चीज़ को आप मेरे साथ साथ भी लिख सकते हो, ठीक है। अब सुनो, चलो भाई लिख लिया तो बहुत अच्छी बात है। अब समीकरण नंबर एक और दो आपको दिख रहे हैं, मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ। अब आगे का जो काम है बिल्कुल आराम से केयरफुली करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर मैंने इसको रटा है, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा।
सारी जो चीज़ें हैं बिल्कुल सिंपल तो नहीं है, लेकिन मैंने जिस प्रकार से आपको धीरे धीरे पढ़ाया है और सिंपल वे में पढ़ाया है, आपको लगेगा नहीं कि ये हार्ड है। ठीक है, अब देखना ध्यान से, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। यहाँ पर आप देखो समीकरण नंबर एक जो है ना, उस एक को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ एक्स से, मैं कर रहा हूँ प्लस समीकरण नंबर दो को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ वाई से। फटाफट करवाओ, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखो एक्स स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x square plus x dot में वाई और यहाँ पे डी टू एफ अपॉन में डी एक्स और d y is equal to की बात करता हूँ मैं, तो वहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो एक्स मल्टीप्लाई में एन माइनस का वन डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको क्लियर एकदम। अब फिर मैंने कर दिया बीच में प्लस का चिन्ह, प्लस का चिन्ह कर दिया मैंने। जैसे मैंने प्लस किया, इधर देखो वाई स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में d y square plus x dot में वाई। मेरे साथ साथ देखते चलोगे तो पूरा कैलकुलेशन आपके दिमाग में छप जाएगा। अब मेरे साथ साथ नहीं चलोगे तो फिर वही बात है, समझ में नहीं आएगा। अब एक बात बताओ, जो एल एच एस पार्ट है उसको मैं एक तरफ कर रहा हूँ और जो हमारे पास में आर एच एस पार्ट है उनको मैं एक तरफ जोड़ रहा हूँ। बीच में प्लस का चिन्ह तो आपको दिख ही रहा होगा। अगर आप ब्रैकेट लगा लो ऐसे, ये ब्रैकेट आप लगा लोगे ना, तो आपको ये प्लस का चिन्ह जो है बिल्कुल क्लियर तरीके से दिखेगा कि मैंने इनको आपस में ऐड किया है। ठीक है, अब जो हमारे पास में ये वाले टर्म है इनको एक तरफ ऐड कर दो आप, ध्यान से देखना, ये वाले टर्म मेरे पास ऐसे कैसे, देखो ये मेरे पास आ गई एक्स स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में डी एक्स स्क्वायर प्लस ये हमारे पास टर्म है ये वाली और ये वाली, देखो आपस में क्या हो गई यहाँ पे जुड़ गई। ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास में टू एक्स वाई डॉट में डी टू एफ अपॉन में d x d y plus यहाँ पर ये वाली टर्म जो है बच गई है, तो वाई स्क्वायर डॉट में डी टू एफ अपॉन में d y square is equal to में, अब इज इक्वल टू में जो हमारे पास में आर एच एस में है उनको जोड़ दो। अब वो वाली टर्म जो है आपने लिख ली होगी तो मैं उसको मिटा देता हूँ। लिखने में वैसे थोड़ी तेज़ी रखो, और बाकी आपको पता है जो बच्चे रिकॉर्डेड देखते हैं उनको तो स्पीड उससे मतलब ही नहीं है कि मैं कभी भी मिटाऊं कभी भी, वो तो पीछे कर लेंगे वीडियो, क्या फ़र्क पड़ता है। हालांकि लाइव में भी कर सकते हो आप पीछे, क्या फ़र्क पड़ता है। तो टेक्निकल मामले में हम पीछे नहीं है किसी से, वो तो आप देख सकते हो।
और बाकी एजुकेशन में भी पीछे नहीं है। बाकी परफेक्ट एक मिला है आपको कॉम्बिनेशन, जितना यूज कर सकते हो बेस्ट यूज करो। इज इक्वल टू में देखो आप यहाँ पर आप देखोगे ध्यान से तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि एन माइनस वन यहाँ पे कॉमन है, तो मैंने एन माइनस का वन कॉमन ले लिया, ठीक है। आप अंदर देखो एक्स डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स प्लस में वाई डॉट में डी एफ अपॉन में डी वाई। मुझे बताओ ये आपको आइलर प्रमेय लग रही कि नहीं लग रही? आइलर प्रमेय का जो लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट है वो है कि नहीं है? तो मैं बताऊँ इसके लिए क्या लिख सकता हूँ, एन माइनस का वन मल्टीप्लाई में एन एफ, और ये आपका तीसरा स्टेटमेंट आपके सामने है। मतलब ये वैल्यू आपकी है ही और ये वैल्यू आपकी आर एच एस में आ गई। देख लो भैया, मैच कर लेना, सेम ही स्टेटमेंट है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से उतार लो। ये आपका तीसरा स्टेटमेंट हो गया। तीनों जो गुणधर्म मैंने लिखाए थे उनको मैंने पहले आपको बताया नॉर्मली कि भाई वो क्या होंगे, थोड़ा बहुत हिंट दिया कि उनका पार्शियल डेरिवेटिव करेंगे, और ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन में डाला नहीं और सीधा मैंने प्रूफ करवा दिया। तो आप प्रूफ दे के सकते हो कि प्रूफ किस प्रकार हो रहा है, है कि नहीं है? सिंपल सी बात है। अब अपन क्या करेंगे, शानदार जानदार जो मैंने ये प्रॉपर्टी आपको लिखवाई है इनका एक एग्जाम्पल करेंगे जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से वेरी वेरी नहीं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब इतनी बार एग्जाम में आ चुका है आप सोच भी नहीं सकते हो, लेकिन उसका आंसर एकदम सिंपल, कैसा है, एकदम सिंपल है, ठीक है। फटाफट उतारो इसको, फिर मैं एग्जाम्पल करवाता हूं और आपका माइंड जो है उसको और शार्प करते हैं।
हाँ भाई, लिख लिया होगा तो मैं आगे चलता हूँ अब। ठीक है, प्रॉपर वे में समझो, एकदम मजा आने वाला है। और रेगुलर पढ़ने का सबसे बढ़िया फायदा बताऊं आपको, जैसे मान लो आप रेगुलर पढ़ रहे हो तो हर एक दिन आपका मन भी करेगा कि हाँ चलो ठीक है, आज कुछ नया सीखेंगे, आज कुछ सर और नया सिखाएंगे। अब जो बच्चे क्या करते हैं, ओनली क्लास लेके रख देते हैं और उनके पास पूरा एकदम बर्डन बन जाता है, कितना पढ़ा दिया, क्या करा दिया। तो बच्चे सोचते हैं कि यार कैसे पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, समझ में भी नहीं आ रहा। फिर वही बात है, मज़े वाली बात नहीं आती, फिर वो फील नहीं आता। चलो भाई अपन आप थोड़ा आगे बढ़ते हैं और अच्छी तरीके से जो अगले कॉन्सेप्ट हैं उनको क्लियर कर देते हैं। प्यारे बच्चों, एक एग्जाम्पल लिख रहा हूं आपके सामने, है ना, आपका दिमाग जो है वो खुलेगा उससे, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। देखो एग्जाम्पल लिखा मैंने आपके सामने, u is equal to sine inverse, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई में है आपका x भी है, थोड़ा सही लिखो इसको ना, एक क्वेश्चन अच्छा है तो सही वे में क्वेश्चन को लिखो भी, आप दिखना भी चाहिए अच्छा। U is equal to x multiply में क्या है, साइन इनवर्स, x मल्टीप्लाई में साइन इनवर्स y अपॉन में x, y अपॉन में क्या है हमारे पास में x है, ठीक है, y अपॉन में x हमारे पास आ गया है और u बराबर x डॉट में साइन इनवर्स y अपॉन में x, ठीक है। तो अब इसमें करना क्या है, इसमें करना है अपन को x स्क्वायर डॉट में डी टू यू अपॉन में d x square plus two x y dot में डी टू यू अपॉन में डी एक्स डी वाई और प्लस हमारे पास क्या है वाई स्क्वायर डॉट में डी टू यू अपॉन में d y square is equal to अपन को लेके आना है जीरो। ये अपन को प्रूव करना है, ठीक है। अब आपके माइंड में काफ़ी सारे सवाल चल रहे होंगे, सर हालांकि हम इस सवाल को कर तो सकते हैं, इजी सवाल है, लेकिन करेंगे कैसे ये थोड़ा हमें पता नहीं चल पा रहा है। तो मैंने कहा भाई ये क्या बात हुई, आता भी है नहीं भी आता है, या तो मना कर दो या हाँ बढ़ लो। चलो भैया आओ फटाफट सारे बच्चे इधर देखेंगे, यहाँ पे सभी को दिख रहा है ना प्रॉपर, यहाँ पे भी दिख रहा है।
सुनो, देखो सबसे पहला काम क्या होता है हमारा, आंसर लिखते हैं अपन यहाँ पे, और मैंने लिखा दिया गया है। हमें जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं है, जो सीखेंगे एकदम पेशेंस के साथ में सीखेंगे। क्या गिवन है, क्या दिया गया है आपको? दिया गया है u बराबर x डॉट में साइन इनवर्स और y अपॉन में x दिया गया है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप ये सोचो कि अपन को सवाल में क्या दिया गया है। जो अपन को सवाल दिया गया है एक्स स्क्वायर डॉट में डी टू यू अपॉन में d x square plus two x y dot में d two u upon d x d y plus में वाई स्क्वायर डॉट में d two u upon d y square बराबर जीरो। अब जैसे ही मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा था तो एक बच्चा मेरे से कहता है कि गुरुजी एक छोटी सी बात मैं आपसे कहना चाहूंगा। मैंने कहा बता क्या बात हो गई। वो बच्चा कहता है कि सर मैंने देखा अभी जो आपने आइलर प्रमेय की प्रॉपर्टी नंबर थर्ड करवाई थी ना, ये तो सेम उसी प्रकार दिख रही है। उसका जो आपका एल एच एस पार्ट था, लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट था, सेम एज इट इज यही है। मैंने कहा भाई यार बहुत अच्छी बात है ये तो, ये तो बहुत अच्छी बात है, आपको पता है उसके बारे में। हमें क्या करना है? अरे कुछ भी नहीं करना। आइलर प्रमेय का प्रॉपर्टी नंबर जो थर्ड मैंने भी आपको प्रूफ करवाया वो आपको यहां पर प्रूफ करना है, और कितना सिंपल है वो आप खुद देख लेना। अभी सुनो, सबसे पहले फिर हम क्या करते हैं, आपको पता है यूनिट नंबर जो हमारी चल रही है फर्स्ट, इसमें जो अभी दूसरा चैप्टर चालू किया नया वाला, उसमें हमने एक वर्ड सुना है समघात। समघात, इसको मत भूल जाना कहीं आप बीच बीच में मान लो भूल जाओ आप, होमोजीनियस, समघात अच्छी बात है। अब यहां पर अपन को सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि जो आपका u बराबर x डॉट में साइन इनवर्स y डॉट में x y अपन में x दिया गया है, ये कितनी पावर का होमोजीनियस फंक्शन बन रहा है। तो प्यारे बच्चों आप खुद देखो, अभी मैंने आ, मतलब आपको बताया था कि जब भी हमारे पास में ट्रिग्नोमेट्री में इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री जैसे साइन इनवर्स हो गया, ठीक है, y अपॉन में x बराबर, जैसे मान लो कि हमारे पास u है, साइन को मैं इधर ले गया तो साइन u बराबर मेरे पास कितना आ गया y अपॉन में x। तो मैं इनकी पावर चेक करता तो आपको पता है क्या, यहाँ पे y की पावर वन है, x की पावर वन है, x को मैं ऊपर ले गया, क्या आ गया हमारे पास में y की पावर वन और डॉट में x की पावर माइनस का वन। कुल मिला के यहाँ पे पावर कितनी आती थी, जीरो आती थी। बताओ जीरो आती थी। काफी अच्छा गाना है। तो यहाँ पे मुझे एक बात बताओ, जीरो आ रही है ना वहां पे। अब यहाँ पे दिक्कत क्या हुई सवाल के अंदर कि मल्टीप्लाई में x भी आपका आ गया, मल्टीप्लाई x भी आ गया। अरे तो उससे क्या फर्क पड़ेगा हमें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा भाई। हमें पता है, हमें पता है, हम तो होशियार हैं, इंटेलिजेंट है कि भैया अगर सिंपल मैं साइन इनवर्स से y अपन एक्स की बात करूं तो इसकी पावर कितनी आएगी, जीरो।
अब इसकी तो जीरो हो गई, लेकिन यहाँ पे x की पावर कितनी है कोई बता सकता है? एक बच्चा कहता है कि सर मुझे पता है x की पावर वन है, तो साफ सी बात है यहाँ पर अपन लिख सकते हैं कि समीकरण नंबर ये जो एक है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट प्रथम घात की, फर्स्ट ऑर्डर, प्रथम घात की समघात अवकल समीकरण है। समघात अवकल समीकरण, समघात समीकरण, वो क्या सेकेंड ईयर में अभी आपको डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ा रहा हूँ ना, तो मुझे अवकल समीकरण याद आ रही है, वो अपन सेकेंड ईयर में पढ़ेंगे, टेंशन मतलब कोई नया टॉपिक नहीं है। प्रथम घात की समघात समीकरण है, लिख दो भैया। फर्स्ट ऑर्डर की, फर्स्ट ऑर्डर की होमोजीनियस इक्वेशन। अब आपको पता है कि यार होमोजीनियस हमने बता दिया है, तो देखो अब हमारा दिमाग थोड़ा सा और काम करने लग गया। मैंने कहा भाई कैसे, देखो और थोड़ा सा दिमाग लगाया मैंने, और मैंने क्या किया, चुपचाप मैंने लिखा यहाँ पे वी नो दैट, मेरा दिमाग चलने लग गया, वी नो दैट, हम जानते हैं। अब भैया हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं आइलर प्रमेय से x डॉट में डी एफ अपॉन में डी एक्स प्लस में y डॉट में डी एफ अपॉन में डी वाई बराबर में एन डॉट में एफ। बताओ कोई दिक्कत? समीकरण नंबर एक यहाँ पे, समीकरण नंबर दो आप यहाँ पे दे दो, ठीक है। अब आपको पता है कि यहाँ पर जो एफ है ना, एफ, उसको मैं रिप्लेस करूंगा किससे, यू से, ठीक है। जो आपको यहाँ पे यू दिया हुआ है, u is equal to x dot में साइन इनवर्स y अपॉन में x, मैं इसको रिप्लेस करूंगा इससे। कुल मिला के बात क्या है कि जहां पे f होगा वहां पे मैं u लिख सकता हूं, लिख सकता हूं ना। आओ फटाफट, x डॉट में डी यू अपॉन में डी एक्स प्लस में y डॉट में डी यू अपॉन में डी वाई बराबर n का मान कितना आया था भैया, n का मान आपको पता है, आप लिख भी सकते हो, n का मान था वन। प्रथम घात, प्रथम ऑर्डर की जो यहाँ पे बात करी थी मैंने, एन बराबर वन आ गया ना, क्या दिक्कत है, चलो भाई ठीक है। एन बराबर मैंने यहाँ पे करा वन, मेरे पास क्या बचा, एन बराबर वन बच गया और मल्टीप्लाई में यहाँ पे क्या बच गया, एफ बच गया, ठीक है। अब समीकरण नंबर ये कितना आ गया मेरे पास, तीन। अब मुझे एक बात बताओ, मैंने इस वाली समीकरण को कैसे बनाया था? जब मैंने अभी थोड़ी देर पहले प्रूफ किया था इसका, तो सारे बच्चे उस टाइम सोचते थे अरे गुरुजी कितना सिंपल सा आपने किया है, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। अब मैं आपसे पूछता हूँ, अभी मैंने वो जो प्रॉपर्टी नंबर थर्ड है वो कैसे बनाई थी, तो आप कह सकते हो आराम से कि सर प्रॉपर्टी नंबर थर्ड जो बनाई थी आपने वो कुछ भी नहीं किया, ये इक्वेशन नंबर थर्ड जो है ना, इसका आप पहले एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव कर दो, फिर थर्ड का वाई के रेस्पेक्ट में कर दो, फिर आप एक बार एक्स से मल्टीप्लाई करो, एक बार वाई से मल्टीप्लाई करो, आपके सामने आंसर आ जाएगा। अब देखो इस बात पर मैंने विश्वास कर लिया, अब देखते हैं क्या होता है। मैंने क्या करा, इक्वेशन नंबर थर्ड का partial derivative with respect to x. अब x के रेस्पेक्ट मैंने पार्शियल डेरिवेटिव किया, आपको पता है डेल अपॉन में डेल एक्स, एक्स डॉट में डी यू अपॉन में डी एक्स और प्लस हमारे पास में क्या है वाई डॉट में डी यू अपॉन में डी वाई। यहाँ पर भी देखो आपने कहा कि एफ की जगह you put कर रहे हो, तो यहाँ पर भी आप एफ की जगह यू लगा दो, ठीक है। तो इधर भी आपको डेरिवेटिव तो करना पड़ेगा। अब फटाफट से डेरिवेटिव कर दो। एक्स के रेस्पेक्ट में एक्स का हो गया वन, डी यू अपॉन में डी एक्स आपका कांस्टेंट ऐसे कैसे, प्लस एक्स अब इस बार कांस्टेंट रहेगा, इसका करूंगा तो यहाँ पे आएगा डी टू यू अपॉन में डी एक्स स्क्वायर, बहुत अच्छी बात है, प्लस एक्स का वाई के रेस्पेक्ट में क्या बनेगा भैया, जीरो बनेगा, प्लस डी अपॉन में डी एक्स और यहाँ पे करेंगे अपन तो सिंपल सी बात है वाई तो रहेगा कांस्टेंट और डी टू यू अपॉन में डी टू वाई, ठीक है, गलत लिख दिया हमने यहाँ पे, आपको पता है हमारा दोस्त कौन है एक्स, तो यहाँ पे आएगा डी एक्स डी वाई बराबर में आपका डी अपॉन में डी एक्स और ये आपका यू भी आ गया है। प्यारे बच्चों आपको पता है ये आपका इससे कैंसिल होने वाला है, हो गया है कैंसिल भाई, इधर जाएगा तो डी अपॉन में डी एक्स माइनस का क्या आएगा, तो यहाँ पे क्या आ गया आपका जीरो बन गया है। तो कुल मिला के बात क्या हुई, एक्स डॉट में डी टू यू अपॉन में डी एक्स स्क्वायर और प्लस में वाई डॉट में डी टू यू अपॉन में डी एक्स डी वाई बराबर जीरो। समीकरण नंबर चार मेरे पास आ चुका है। बहुत अच्छी तरीके से समझा रहा हूं आपको, एक परसेंट भी कंफ्यूज नहीं कर रहा हूं। मैंने यहाँ पे सिंपल डेरिवेटिव करा, पार्शियल डेरिवेटिव एक्स के रेस्पेक्ट में, मेरे पास क्या मान आया, एक्स डॉट में d two u upon x square plus y dot में d two upon d x d y बराबर जीरो, समीकरण नंबर चार। अब मैं इक्वेशन नंबर जो थर्ड आपके पास आई है उसका partial derivative with respect to y करता हूं। जैसे मैंने वाई के रेस्पेक्ट में किया, क्या आया देखो भैया, देखते हैं आराम से। डी अपॉन में d y x multiply d u upon में डी एक्स प्लस में वाई डॉट में डी यू अपॉन में डी वाई बराबर है, मेरे पास क्या आ गया भैया, डेल अपॉन में डेल वाई डॉट में यू। अब आप यहाँ पे पेशेंस से करोगे, वाई मेरा दोस्त है और वाई और एक्स की दोस्ती तो देखो आपस में बन ही नहीं सकती कभी भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो जीरो आएगा, प्लस फिर हमारे पास एक्स रहेगा कांस्टेंट, फिर करेंगे अपन यहाँ पे डी टू यू अपॉन में क्या जाएगा हमारे पास d x d y, plus हमारे पास यहाँ पे किया आपने यहाँ पे जैसे करोगे देखो y के रेस्पेक्ट में वन मल्टीप्लाई में डी यू अपॉन में डी वाई, ठीक है। फिर करेंगे प्लस, y रहेगा constant, d two u upon में डी वाई स्क्वायर। जिसको पता नहीं है कैसे हो रहा है फिर तो उसको पढ़ाई छोड़ देनी चाहिए, ठीक है। इज इक्वल टू में डी यू अपॉन में डी एक्स। अरे भैया पार्शियल डेरिवेटिव कर रहा हूं मैं, और जो आप कहते हो ना you into we वाला फॉर्मूला, you को कांस्टेंट, we का डेरिवेटिव, we को कांस्टेंट, you का डेरिवेटिव, वही कर रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। अब सुनो, ये डी यू अपॉन में डी वाई इस d u upon d y से कैंसिल, क्योंकि इधर आएगा ये प्लस माइनस जीरो बना देगा। तो यहाँ पे क्या बचा आप खुद सोचो, यहाँ पे बचेगा एक्स डॉट में डी टू यू अपॉन में d x d y plus में वाई डॉट में डी टू यू अपॉन में डी वाई स्क्वायर बराबर में जीरो। समीकरण नंबर चार आपके पास, समीकरण नंबर पांच आपके पास, कुछ भी नहीं करना, समीकरण नंबर चार को मल्टीप्लाई करना है एक्स से और प्लस समीकरण नंबर पांच को मल्टीप्लाई करना है वाई से। अब आप करोगे, जब ये काम करोगे ना आपके पास आंसर आएगा। मैं डायरेक्ट आंसर यहाँ पे लिख रहा हूँ, x square d two u upon में डी एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स वाई डॉट में डी टू यू अपॉन में d x d y plus में यहाँ पे आप लिखो वाई स्क्वायर डॉट में डी टू यू अपॉन में डी वाई स्क्वायर बराबर में जीरो, और ये आपका आ गया आंसर। इतने सिंपल तरीके से शायद ही आपको कोई समझाएगा। तो सारे बच्चे अगर आपको समझ में आ गया है, नहीं आया है कोई बात नहीं, सभी का ध्यान एक मिनट के लिए बोर्ड पर होगा। आ जाओ फटाफट। ये हमारे पास फंक्शन था, ठीक है, और मैं आपको बता दूं very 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 2023 के एग्जाम में आ सकता है, कोई शक नहीं है, इंपॉर्टेंट सवाल है। U बराबर देखा, समघात होमोजीनियस हम जानते हैं, चेक करना पड़ेगा। तो हमने देखा कि यार यहाँ पे x की पावर वन और बाकी ये तो जीरो बन रही है, तो प्रथम घात की यहाँ पे क्या आ गई, समघात अवकल समीकरण आ गई। उसके बाद मैं थोड़ा और आगे चला, मैंने कहा कि भैया हम जानते हैं कहाँ से, आइलर प्रमेय से, n का मान हमने निकाल लिया वन, पुट कर दिया। उसके बाद आपको पता है हमें क्या करना है, ये जो हमारे पास में f है वहाँ पर u पुट करना है, पुट कर दिया। समीकरण नंबर तीन का x के रेस्पेक्ट में y के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव कर दिया, एक को x से मल्टीप्लाई कर दिया, एक को y से मल्टीप्लाई कर दिया, आपस में जोड़ा, आंसर आपके सामने है। अब ये सवाल सिंपल कब बनता है? ये सवाल सिंपल तब बनेगा जब आपको मैंने प्रॉपर्टी अभी करवाई थी ना, वो प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी आपके बैक ऑफ द माइंड रहेगी, याद रहेगी, मतलब आपको पता होगा पहले से ही, तो ये प्रॉपर्टी आपके लिए और भी सिंपल बन जाएगी। आप देख सकते हो आराम से। अब कोई दिक्कत समस्या है तो मुझे कमेंट कर देना, बाकी कोई समस्या नहीं है। आराम से उतारो इस सवाल को। उसके बाद एक और सवाल जो है शानदार जानदार मैं करवाऊंगा, जो कि और भी इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। तो सवाल की दुनिया में मत खो जाना, बिल्कुल जैसे मैंने सिस्टमेटिक तरीके से करवाया है वैसे करना, ठीक है। चलो भाई फटाफट उतारो इसको आराम से।
हाँ भाई, तो सारे बच्चे बढ़िया तरीके से नोट डाउन करेंगे, कोई गलती मत करना बस सवाल के अंदर। मान लो लिखते लिखते आपने कोई मिस्टेक कर दी, ऐसा नहीं होना चाहिए। और एक सवाल आपको मैं और दूंगा करने के लिए, शानदार जानदार सवाल है जो मैं आपको करने के लिए दूंगा, आपका दिमाग उसमें लगेगा। पहली बार में तो लगेगा आपको कि अरे कितना सिंपल सवाल है, लेकिन फिर बाद में कहोगे अरे यार ये पता नहीं कैसे होगा। ठीक है, तो मैं आपको एक एच डब्ल्यू सवाल दे रहा हूँ, कल करवाएंगे उसको अपन आराम से। चलो भाई ठीक है, अब अपन आगे चलते हैं और इसको लिखते रहना वैसे तो, बाकी मैं अभी लिख देता हूँ। जो आपका एच डब्ल्यू है वो लिख रहा हूँ मैं। सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका u is equal to x square dot में वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक है। और आपको फाइंड करना है, निकालना है, वही फाइंड करना है आपको भैया, एक्स स्क्वायर डॉट में डी टू you upon में डी एक्स स्क्वायर प्लस हमारे पास two x y d two u upon में d x d y plus में आपका y square d two u upon में d y square is equal to two u आपको प्रूव करना है। ये आपका है एच डब्ल्यू। अब आप करके लेके आते हो तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर मैं कल करवाऊंगा इस सवाल को। तो इम्पोर्टेंट सवालों में से आता है ये सवाल, तो करवाना तो पड़ेगा।
ठीक है, चलो भैया अब आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं कल।